दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप कैपकट एप्लीकेशन यूज़ करते हैं अपने लैपटॉप या पीसी में और आपको जो है इफेक्ट्स, नेटवर्क्स और फिल्टर्स को यहाँ पर डाउनलोड करते टाइम प्रॉब्लम आती है कुछ इस तरह से, network error click to try again. आप देख सकते हैं इफेक्ट पर मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर ये इफेक्ट्स भी शो नहीं होते और ट्रांजैक्शन पर शो करता हूँ तो ट्रांजैक्शन भी शो नहीं होते हैं और यहाँ पर फिल्टर्स भी शो नहीं होते हैं। तो आपको क्या करना है इसके वीडियो में बताऊंगा। यहाँ पर जो नेटवर्क एरर है वो सोल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर इस नेटवर्क एरर को सॉल्व करने के लिए और फिल्टर्स, ट्रांजैक्शन फिल्टर्स को डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है वो मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए जान लेता हूँ मैं क्या करना है इस प्रॉब्लम छुटकारा पाने के लिए। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने ब्राउज़र पर आना है। ब्राउज़र पर आने के बाद आपको यहाँ पर अपने गूगल में लिखना है टर्बो वीपीएन फॉर पीसी, ये लिखना है और इसको यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर डाउनलोड फॉर पीसी पर क्लिक करना है और इसको डाउनलोड कर लेना है। ये डाउनलोडिंग पर लग चुका है, मैंने इसको पहले ही डाउनलोड करके रखा, तो यहाँ से मैं इसको डायरेक्टली ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है अपने पीसी के अंदर। तो इसको इंस्टॉल कर लेते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं, एग्री पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर इसको किसी दूसरी जगह पर सी ड्राइव से अलग इंस्टॉल कर लेते हैं। यहाँ पर यहाँ पर डी ड्राइव में करते हैं और ओके कर देते हैं। यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक करते हैं। ये आपका जो वीपीएन है ये इंस्टॉल हो जाएगा और ये जो इंस्टॉल होगा मतलब ये फ्री वीपीएन है। यहाँ पर एक दो सर्वर आपको फ्री में देखने को मिल जाएंगे। तो यहाँ पर फिनिश पर क्लिक करते हैं तो आपका जो वीपीएन है वो इंस्टॉल हो चुका है गाइस, देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पर मैं डायरेक्ट करके दिखाने वाला हूँ जो कैपकट के जो ये प्रॉब्लम है क्लिक टू ट्राई अगेन वाली, नेटवर्क एरर वाली, तो ये आपकी सॉल्व हो जाएगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसे आप इसको इंस्टॉल कर लेंगे, यहाँ पर बैक आना है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर डायरेक्टली जैसा कि आप देख सकते हैं एक बार इसको बंद कर देना है, बैक आना है। बैक आने के बाद अब यहाँ पर आपको यूनाइटेड स्टेट है, यहाँ पर आपको ये सर्वर से कनेक्ट हो जाना है, यूनाइटेड स्टेट वाले सर्वर से। तो यहाँ पर इससे कनेक्ट हो जाते हैं और फिर मैं आपको दिखाऊंगा आपका कैपकट ओपन करके। अगर यहाँ पर डायरेक्टली ओपन करने के बाद आपके इफेक्ट्स वर्क करने लगते हैं तो ठीक है, अदरवाइज सेकंड जो ऑप्शन है वो भी मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर बैक आते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं कनेक्टेड हूँ मैं यहाँ पर टर्बो वीपीएन से। तो कैपकट को ओपन कर लेते हैं। तो कैपकट को ओपन करने के बाद न्यू प्रोजेक्ट पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर इफेक्ट्स पर क्लिक करते हैं। देखते हैं लोडिंग रिसोर्स दिखा रहा है। अब देखते हैं यहाँ पर जो है इफेक्ट्स वगैरह आते हैं, उसको डाउनलोड कर सकते हैं नहीं, ट्रांजैक्शन वगैरह। तो यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे गाइस। अगर नहीं आते हैं ये डाउनलोड होने के बाद भी, ये सब करने के बाद भी, तो मैं आपको बताऊंगा आपको क्या करना है।
सो गाइस, जैसा कि आप देख सकते हैं डायरेक्टली वीपीएन से कनेक्ट होने के बाद जो है ये शो होने लग गए हैं, मेरे इफेक्ट जो है शो होने लग गए हैं। अब यहाँ पर आप इनको डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं इफेक्ट्स आ चुके हैं। अब मैं चाहूँ तो इनको यहाँ से डाउनलोड कर सकता हूँ। या डाउनलोड होने स्टार्ट हो चुका है। अब ट्रांजैक्शंस जो है वो भी आ चुके हैं और फिल्टर्स जो है वो भी आ चुके हैं। आप डायरेक्टली ऐसे जो है इनको डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से और अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर स्लाइड करके अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर लीजिएगा। तो ऐसे ही जो इसका सोल्यूशन मैंने आपको बता दिया। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आए मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, मैं आपके लिए एक और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो मिलते हैं।